हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों आज हमारी उत्तराखंड बीएस नेगी प्रैक्टिस सेट का 64 पार्ट है। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। देवप्रयाग से हरिद्वार तक गंगा नदी की कुल लंबाई कितनी है? छियानवे किलोमीटर। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, इनमें से कोई नहीं। भागीरथी की सहायक नदियां हैं, ऑप्शन देखते हैं। जाड़ गंगा सहायक है, सिया गंगा यह भी सहायक है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, ए व बी दोनों। निम्न में किस स्थान के बाद भागीरथी को गंगा के नाम से जाना जाता है? देवप्रयाग के बाद। देवप्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी नदी का संगम होता है। देवप्रयाग के बाद भागीरथी को गंगा के नाम से जाना जाता है, जिसकी देवप्रयाग से हरिद्वार तक लंबाई छियानवे किलोमीटर है। कर्णप्रयाग में पिंडर नदी और अलकनंदा नदी का संगम होता है। नंद प्रयाग में नंदाकिनी और अलकनंदा नदी का संगम होता है। देश में गंगा नदी की लंबाई कितनी किलोमीटर है? 2525 किलोमीटर। भागीरथी नदी में सर्वप्रथम गंगोत्री के समीप कौन सी नदी बहती है? रुद्रगंगा। गंगोत्री के समीप भैरव घाटी में भागीरथी में कौन सी नदी मिलती है? जाड़ गंगा। निम्न में किस स्थान में अस्सी गंगा भागीरथी नदी में मिलती है? गंगोरी स्थान पर। चंद्रबनी गाड़ एवं वरुणा नदी किसकी सहायक नदियां हैं? भागीरथी नदी की। दिए गए युग्मों में से सही युग्म को चुनिए। ऑप्शन देखते हैं। भागीरथी एवं आकाशगंगा संगम गोमुख में, यह युग्म सही है। भागीरथी व जलंधरी नदी संगम हरसिल में, यह युग्म भी सही है। भागीरथी एवं जाह्नवी संगम लंका में, यह युग्म भी सही है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, उपर्युक्त सभी युग्म सत्य हैं। भागीरथी एवं भिलंगना नदी के संगम पर कौन सा बांध बना है? टिहरी बांध। भागीरथी सास एवं अलकनंदा बहू के रूप में किस स्थान पर मिलती हैं? देवप्रयाग में। रुद्रप्रयाग के मंदराचल श्रेणी से किस नदी का उद्गम स्रोत है? मंदाकिनी नदी का। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, इनमें से कोई नहीं। काली मठ के समीप मंदाकिनी नदी में कौन सी नदी मिलती है? मधुगंगा। निम्न में मंदाकिनी की सहायक नदियां हैं। ऑप्शन देखते हैं। लस्तर नदी यह सहायक है, मधुगंगा यह भी सहायक है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, ए व बी दोनों। किस कवि ने रामचरितमानस में मंदाकिनी नदी को सुरसरी की धारा कहा? तुलसीदास ने। रामचरितमानस की रचना तुलसीदास ने की है।
निम्न में मंदाकिनी नदी का जल स्रोत कौन सा ग्लेशियर है? चोराबाड़ी ग्लेशियर। लाखू उड्यार अल्मोड़ा के समीप कौन सी नदी बहती है? सुयाल नदी। निम्न में से पनार नदी किन जिलों का सीमांकन करती है? ऑप्शन देखते हैं, अल्मोड़ा, चंपावत, पिथौरागढ़। इन तीनों जिलों का सीमांकन पनार नदी करती है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, उपर्युक्त सभी। सिमगाड़ व गाडगिल गाड़ किस नदी की सहायक नदियां हैं? पनार नदी की। जैक्सर श्रेणी के पूर्वी ढाल पर लिपुलेख के समीप काला पानी नामक स्थान से उद्गमित होने वाली नदी काली नदी है। स्कंद पुराण में किस नदी को श्यामा कहा गया है? काली नदी को। उत्तराखंड में बहने वाली सबसे लंबी नदी काली नदी की लंबाई कितनी है? दो सौ बावन किलोमीटर। पूर्वी धौली गंगा किस नदी की सहायक नदी है? काली नदी की। काली एवं गोरी नदी का संगम स्थान कौन सा है? जौलजीबी। जौलजीबी पिथौरागढ़ में, और यहाँ पर जौलजीबी मेला भी लगता है, जिसकी शुरुआत 1914 में गजेंद्र बहादुर ने की थी। खेला नामक स्थान पर किन दो नदियों का संगम होता है? काली व पूर्वी धौली गंगा का। गोरी गंगा का उद्गम किस हिमनद से होता है? मिलम से। पौराणिक रूप से किस नदी का जल पवित्र नहीं माना गया है? काली नदी का। उत्तराखंड की वह अंतिम नदी जो काली नदी की सहायक है, लधिया नदी। पूर्वी रामगंगा का उद्गम स्थान है नामिक व पोंटिंग हिमनद। सरयू एवं पनार नदी के संगम पर स्थित है काकरी घाट। कौसानी के समीप धार पानी धार से किस नदी का उद्गम होता है? कोसी नदी का। कोसी नदी के तट पर स्थित स्थल है। ऑप्शन देखते हैं, कैंची धाम यह भी है, गर्जिया देवी मंदिर यह भी है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, ए व बी दोनों, और ये दोनों नैनीताल जिले में है। कुमाऊं में किस नदी घाटी को धान का कटोरा कहा जाता है? कोसी नदी। पुराणों में किस नदी को कोशिकी कहा गया है? कोसी नदी को। काली नदी को सर्वाधिक जल राशि देने वाली नदी है सरयू नदी। कुमाऊं की सबसे पवित्र नदी मानी जाती है सरयू नदी। काली एवं सरयू नदी का संगम स्थल है पंचेश्वर। सही युग्म का चयन करें। ऑप्शन देखते हैं, पिंडारी ग्लेशियर बागेश्वर में, यह युग्म सही है। मैकतोली व सुखराम ग्लेशियर बागेश्वर में, यह युग्म भी सही है। कफनी ग्लेशियर बागेश्वर में, यह युग्म भी सही है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, उपर्युक्त सभी।
प्रसिद्ध कौसानी किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? गोमती व गरुड़ के। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, इनमें से कोई नहीं। नैनीताल के पहाड़ पानी नामक स्थान से निकलने वाली नदी है गोला नदी। रामनगर किस नदी के किनारे स्थित है? कोसी नदी के। काशीपुर का तुमरिया डैम किस नदी पर बना है? फीका नदी पर। निम्न में से घुमा नदी के तट पर बसा नगर है बाजपुर नगर। यमुना नदी का उद्गम किस स्थान से होता है? यमुनोत्री कांठा से। निम्न में से यमुना की सहायक नदियां कौन सी है? ऑप्शन देखते हैं। बरनीघाट यह भी है, पुजियारघाट यह भी है, टोंस व आसन यह भी है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा उपर्युक्त सभी। यमुना की सबसे प्रमुख सहायक नदी कौन सी है? टोंस नदी। गंगा की सहायक नदियां निम्न में से हैं। ऑप्शन देखते हैं। भागीरथी व अलकनंदा ये भी हैं, चंद्रभागा व बाणगंगा यह भी है, नियार व सोंग यह भी है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा उपर्युक्त सभी। भागीरथी नदी की सहायक नदियां हैं। ऑप्शन देखते हैं। रुद्रगंगा व जड़गंगा ये भी हैं, केदार गंगा यह भी है, मिलुन गंगा व सिया गंगा यह भी है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा उपर्युक्त सभी। अलकनंदा की प्रमुख सहायक नदियां कौन सी हैं? ऑप्शन देखते हैं। सरस्वती यह भी है, पश्चिमी धौली गंगा यह भी है, लक्ष्मण गंगा यह भी है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा उपर्युक्त सभी। असंगत कथन का चयन करें। ऑप्शन देखते हैं। पश्चिमी धौली गंगा अलकनंदा की सहायक नदी है, यह संगत कथन है। पूर्वी धौली गंगा काली नदी की सहायक नदी है, यह भी संगत कथन है। मंदाकिनी नदी काली की सहायक नदी है, यह कथन असंगत है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। मंदाकिनी नदी अलकनंदा नदी की सहायक नदी है और इनका संगम रुद्रप्रयाग में होता है। तो दोस्तों, यदि हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।